प्रश्न नंबर एक, संवदिया कहानी का प्रतिपाद्य क्या है? संवदिया कहानी में मानवीय संवेदना की गहन यानी गहरी और विलक्षण पहचान हुई है, अनोखी पहचान हुई है। इसमें असहाय और सहनशील नारी मन के कोमल तंतु की और उसके दुख और करुणा की, पीड़ा और यातना की सूक्ष्म पकड़ हुई है। यहाँ पर जो प्रश्न हमसे पूछा जा रहा है कि जो संवदिया कहानी हमने पढ़ी, जैसा कि इसकी लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ चैप्टर भी आपको एक्सप्लेन किया गया है, समरी भी दी गई है, उस कहानी के जरिए हमें पता लगता है कि जो संवदिया है, पहली बात तो संवदिया कौन होता है, उसका कार्य क्या होता है और कैसे बड़ी बहू का जो संदेश है उसके मायके तक पहुंचाने का काम हरगोविंद को करना होता है, लेकिन वो अपने गांव की इज्जत बचाने के लिए और क्योंकि बड़ी हवेली की जो बड़ी बहू है उन्होंने बहुत कुछ किया होता है, उनकी माँ की तरह होते हैं, तो इस तरीके से मायके के मायके तक उनके दुख को पहुंचाने की बजाय वो कसम खाते हैं कि अब वो उनको कोई दुख नहीं होने देंगे। तो ये सब कहानी हमें सुनने को और देखने को, पढ़ने को मिलती है। तो ये जो कहानी का प्रतिपाद्य हमें यही बताता है इस कहानी के जरिए कि जो ये कहानी में, संवदिया कहानी में मानवीय संवेदना यानी इंसान जो इमोशनल होता है, अपनी भावनाएं जो एक दूसरे से शेयर करता है, उसकी गहराई को दिखाता है और उसकी अनोखी पहचान भी करते हुए दिखाया है। इसमें एक स्त्री का जो इस चित्रण किया गया है बड़ी बहू के तौर पर, वो एक असहाय स्त्री के तौर पर, सहनशील नारी मन के तौर पर दिखाई गई है, उसके कोमल तंतु की पहचान की गई है, यानी कि स्त्री जो होती है वो कितनी असहाय हो जाती है, सहनशील होती है और उसके नारी मन का जो कोमल तंतु यानी कि वो मन से कितनी कोमल होती है उसको दिखाया गया है। साथ ही उसके दुख और करुणा की, पीड़ा और यातना की, यानी उसके जीवन में जो भी दुख दर्द पीड़ा समस्याएं हैं उसकी भी सूक्ष्म यानी कि बड़ी ही बारीकी से उसकी पहचान यहाँ पर की गई है। इस कहानी में रेणु जी जो कि इस कहानी के रचनाकार हैं, उन्होंने बड़ी बहुरिया की जो पीड़ा है, उनकी जो दर्द है, उनकी जो समस्या है, उसको भीतर, उसके भीतर के जो हाहाकार है उसको संवदिया के माध्यम से अभिव्यक्ति प्रदान की है। तो हा भीतर का हाहाकार क्या है, यानी आंतरिक रूप से परेशान होना, डिस्टर्ब होना। तो जो उनके मन में यातनाएं थी, पीड़ाएं थी, उसकी जो उसका जो हाहाकार है, किस तरीके से उस यातना पीड़ा को एक लंबे समय से वो सह रही है, किसी तरीके से जी रही है, लेकिन एक वक्त पर वो हार जाती है और संवदिया के जरिए अपने मायके तक अपनी उस दुख दर्द पीड़ा को बांटने के लिए भेजती है। और किस तरीके से कहानी में हम आगे देखते हैं कि संवदिया क्या क्या करता है और उसके बाद वो कसम खाता है कि वो बड़ी बहू को दुख और नहीं दुख दुख होने देगा। और इस तरीके से यहाँ पर हम नारी मन को अच्छी तरीके से पहचान पाते हैं। जो इंसान की मानवीय संवेदनाएं हैं उसकी गहराई और उसकी विलक्षण जो पहचान हुई है उसको देखा है। तो संवदिया कहानी के जरिए हमें नारी मन, नारी के विषय में जानकारी मिलती है। प्रश्न नंबर दो, बड़ी बहुरिया का जो संवाद है हरगोबिन उसके मायके तक क्यों नहीं पहुंचा सका? यहाँ पर जो पाठ का नाम है संवदिया, जो हमारे संवादों को पहुंचाता है। कई बार हमने सुना है कि जो चिट चिट्ठी पत्र है उनको एक जगह से दूसरी जगह डाक डाकिए द्वारा पहुंचाया जाता है। ऐसे ही संवदिया होते हैं जो आपकी बातों को एज इट इज़ जिस भाव के साथ, जिस एक्सप्रेशन के साथ आप उसे ट्रांस या आप उसे उसके उस तक पहुंचा रहे हैं, ट्रांसलेट नहीं बल्कि उस तक उसे डायरेक्ट पहुंचा रहे हैं, बता रहे हैं कि उसको एज इट इज़ उसे पहुंचाना है, वो संवदिया होता है। और संवदिया का रोल जो यहाँ पे प्ले कर रहा है वो है हरगोबिन। तो बड़ी बहुरिया का जो संवाद है हरगोबिन उसके मायके तक क्यों नहीं पहुंचाता है? बड़ी बहुरिया की जो मानसिक पीड़ा है और यातना, मानसिक पीड़ा यानी दिमागी तौर पर वो बहुत परेशान है, बहुत ज़्यादा पीड़ा यातना में है और उसी पीड़ा यातना को शेयर करने के लिए वो अपने मायके तक ये बात पहुंचाना चाहती है जिससे कि कोई ना कोई सहारा मिल सके। तो जो बड़ी बड़ी बहुरिया है उसकी मानसिक पीड़ा और यातना को हरगोबिन अच्छी तरह समझ गया था। उसके मायके पहुंचकर वहां का जो खुशनुमा वातावरण था और आओ भगत थी उसको देखकर उसकी हिम्मत नहीं हुई, क्योंकि इससे हरगोबिन को अपने गांव की इज्जत भी मिट्टी में मिलती हुई दिख रही थी तथा लग रहा था कि फिर गांव की लक्ष्मी जो है वो सदा के लिए गांव छोड़कर चली जाएगी। उसकी वेदना का समाचार वह किस मुंह से सुनाएगा। और इस कारण से हरगोबिन जो कि संवदिया है वो बड़ी बहुरिया के संवाद को उनके घर तक, उनके मायके तक नहीं पहुंचाता है, क्योंकि उनकी मानसिक पीड़ा और यातना को हरगोबिन पहचान तो गया है, लेकिन उनके मायके में जो खुशनुमा माहौल हो वो उसको खराब नहीं करना चाहते हैं। पहला रीज़न तो ये है। दूसरा रीज़न ये कि उनके गांव की बेइज्जती होगी, इंसल्ट होगी कि उनके घर में, उनके गांव में आने वाली जो बहू बेटियां हैं वो किस तरीके से यातना और पीड़ा सह रही होती हैं। तो इन सब बातों को सोचते हुए वो कसम खाता है कि ये बड़ी बहू को वो दुख नहीं होने देगा और काफ़ी मेहनत करेगा और इस तरीके से वो वहाँ पर वो दुख और पीड़ा जो है मायके तक नहीं पहुँचाता है। प्रश्न नंबर तीन, गाड़ी पर सवार होने के बाद संवदिया के मन में कांटे की चुभन का अनुभव क्यों हो रहा था? उससे छुटकारा पाने के लिए उसने क्या उपाय सोचा? जब वो गाड़ी पर सवार हो जाता है तो उसके बाद जो संवदिया है यानी हरगोबिन, उसके मन में कांटे की मन में कांटे की चुभन का अनुभव हो रहा था। यानी असल में कांटे नहीं चुभ रहे थे मन में, यानी कि जिस तरीके से कांटे की चुभन जो है महसूस होती है वैसे ही कोई बात जो है उसे चुभ रही थी, उसे परेशान कर रही थी। तो कांटे की चुभन का मतलब यहाँ पर होना परेशान होने से है।
अब वो उससे छुटकारा पाने के लिए क्या उपाय सोचता है? तो गाड़ी पर सवार होने के बाद संवदिया जो है उसको पुराने दिनों की याद आती है। बड़ी बहुरिया के दुखी जीवन को देखकर उसका कलेजा जो है मुंह को आ रहा था। यानी कि एक वक्त था जब बड़ी बहुरिया उनका आर्थिक और सामाजिक तौर पर जो जिस तरीके का जीवन था उन्होंने देखा हुआ था और किस तरीके से बड़ी हवेली की जो बड़ी बहू हैं उनके साथ उनका उनके प्रभाव से जो वहाँ की नाउन भी हुआ करती थी वो भी उनके हाथों में मेहंदी लगाकर इतना कमा लिया करती थी जिससे कि उनका पूरा परिवार पल जाता था। एक वक्त ऐसा भी था। लेकिन आज बड़ी बहुरिया जो है जिस मानसिक स्थिति में है, जिस दुख और पीड़ा को वो सह रही हैं, उसे देखकर उनका उनके जीवन को देखकर जो है हरगोबिंद यानी संवदिया का जो कलेजा है वो मुंह को आ रहा है। यानी उनको दुख, उनके दुख को महसूस करके वो परेशान हो रहा है। वह मन ही मन सोच रहा था कि वहाँ करने क्या जा रहा है, क्या यह उचित है? इस स्थिति से छुटकारा पाने के लिए हरगोबिंद ने पास बैठे यात्री से पूछा, क्यों भाई साहब, ये गाड़ी थाना बिहमपुर रुकती है या नहीं? जबकि उसके जवाब से हरगोबिंद ने भांप लिया कि वह व्यक्ति चिड़चिड़े स्वभाव वाला है और उससे आगे कोई बातचीत नहीं हो पाएगी। और इस तरीके से वो बड़ी बहुरिया के विषय में सोच सोच कर जो है उसके मन में ये बातें कांटे की तरह चुभ रही थी, परेशान कर रही थी। और उसने यही उपाय सोचा कि वो किस तरीके से साथ में बैठे यात्री से जो वार्तालाप है वहीं पर रोक देता है, चिड़चिड़े स्वभाव का है और आगे बातचीत नहीं होती है। प्रश्न नंबर तीन, जलालगढ़ पहुंचने के बाद बड़ी बहुरिया के सामने हरगोबिंद ने क्या संकल्प लिया? जब हरगोबिंद वापस आता है गांव बड़ी बहुरिया के पास यानी जलालगढ़ पहुंच जाता है तो वो क्या संकल्प लेता है, इससे उसकी कौन सी विशेषता उद्घाटित होती है? बड़ी बहुरिया के संवाद को वो उनके मायके तक नहीं पहुंचाते क्योंकि इससे गांव की इज्जत खराब होगी। और बड़ी बहुरिया का का जो एक अच्छा वक्त था उन्होंने वो भी देखा था। आज अगर वो परेशान है तो उसको देखकर संवदिया यानी हरगोबिंद भी परेशान है और उस दुख को हटाने के लिए, ख़त्म करने के लिए वो संकल्प लेता है। और संकल्प लेने से उसके चरित्र की कौन सी विशेषता सामने आती है वो भी इस प्रश्न के उत्तर में हमें बताना है। तो जलालगढ़ पहुंचने के बाद बड़ी बहुरिया के सामने हरगोबिंद ने ये संकल्प लिया कि अब वह उसे कोई कष्ट नहीं होने देगा। तो यहाँ पर हरगोबिंद जो है संकल्प लेता है कि बड़ी बहुरिया को अब किसी भी प्रकार का दुख नहीं होने देगा। अब वह बड़ी बहुरिया का सारा काम करेगा। बड़ी बहुरिया जो है उसकी माँ के समान है, सारे गांव की माँ है। अब उसे गांव छोड़कर जाने की आवश्यकता नहीं है। इस भाव से हरगोबिंद की जो कर्तव्य निष्ठा है यानी वो अपने कर्तव्यों का पालन करता है, तो ये उसके चरित्र की पहली विशेषता है। तथा स्वाभी स्वामी भक्ति भी है, यानी जो उसका रखवाला है, जिसका वो सेवक है, वो उसकी भक्ति करता है। एक वक्त पर बड़ी बहुरिया ने अपने आर्थिक और सामाजिक तौर पर बड़ी लोगों की मदद की हुई होती है, तो अगर आज बुरा वक्त है तो वो उसको भूल कर उनको इग्नोर नहीं करेगा, तो अपनी स्वामी भक्ति को भी यहाँ पर दिखाता है। तो ये इसको दूसरी विशेषता है।
उसकी भावना को उद्घाटित करता है, जो उसके चरित्र की और भी अधिक, उसके चरित्र को और भी ज़्यादा मजबूत बनाता हुआ दिखता है। अगला प्रश्न हमारे सामने, संवदिया की क्या विशेषता है और गांव वालों के मन में संवदिया की क्या अवधारणा है। तो संवदिया जो है, इस पाठ के माध्यम से जब हम संवदिया के विषय में पढ़ते हैं तो उसकी क्या-क्या विशेषताएं देखने को मिलती है और गांव वाले जो है संवदिया के लिए क्या सोचते हैं, क्या विचार वो रखते हैं, क्या अवधारणा बनाते हैं। संवदिया वातावरण सूंघ कर ही संवाद का अनुमान लगा लेता है, यानी जिस किसी ने भी अपने संवाद को पहुंचाने के लिए बुलाया होता है वो माहौल को देखकर ही समझ जाता है कि सूंघ कर मतलब महसूस करना, उसका अनुमान लगा लेता है कि कैसा संवाद उसे मिलने वाला है। वह बहुत भावुक है, इमोशनल है, वह एक संवेदनशील एवं समझदार भी व्यक्ति है, वह ईमानदार है और दूसरों का मददगार है। यानी कि जो संवदिया है वह संवेदनशील व्यक्ति है, भावुक भी है, ईमानदार है, दूसरों की मदद भी करता है। वह चतुर है, चालाक भी है। गांव वालों के मन में संवदिया की जो ये अवधारणा है कि वह निठल्ला है, कामचोर है और पेटू आदमी ही संवदिया का कार्य करता है। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जो संवदिया पाठ है उसके माध्यम से पता लगता है कि जो हरगोबिन है वो स्वभाव से तो भावुक व्यक्ति है, संवेदनशील भी है, समझदार है, चालाक है, ईमानदार भी है और दूसरों की मदद भी करता है। लेकिन जो गांव वाले हैं वो संवदिया की से संबंधित जो अवधारणा रखते हैं वो ये कि संवदिया वही बनता है जो निठल्ला होता है, जो काम नहीं करना चाहता है, कामचोर होता है, जो जो पेटू होता है। तो ऐसे आदमी ही जो है संवदिया का कार्य करते हैं, जिसके आगे पीछे कोई नहीं होता, बिना मजदूरी के ही जो संवाद पहुंचा पहुंचाता है वह औरतों का गुलाम होता है। तो गांव वाले जो है संवदिया के विषय में ऐसी अवधारणा रखते हैं। यहाँ पर पाठ से आपको एक पंक्ति दी गई है, पैराग्राफ, बड़े भैया के मरते ही जैसे सब, तो इस पंक्ति को यहाँ से लेकर बेचारी बड़ी बहुरिया यहाँ तक जो है इसकी सप्रसंग व्याख्या करनी है। तो ये पाठ जो है संवदिया से लिया गया है, उसका ये पैराग्राफ है और लेखक फणीश्वर नाथ रेणु जी हैं। तो इसका संदर्भ जो है इस प्रकार है कि इन पंक्तियों के माध्यम से लेखक ने बड़ी बहुरिया की आर्थिक स्थिति खराब होने के कारण पति की मृत्यु के पश्चात उसके भाइयों में परस्पर गृह कलेश को बताया है। तो संदर्भ में हमें ये बताना है, प्रसंग में हमें ये पाठ किस पाठ से लिया गया है वो और इसके लेखक, और संदर्भ में हमें बताना है कि इस पूरे पैराग्राफ में एक ओवरऑल व्यू जो है वो क्या है, कि पूरे इस पैराग्राफ में हमें ये बताया गया है कि बड़ी बहुरिया की जो आर्थिक स्थिति वो खराब होगी क्योंकि उनके पति की मृत्यु हो चुकी है और उसके बाद भाइयों में परस्पर गृह कलेश होता है। व्याख्या इस प्रकार है कि बड़ी बहुरिया के जो पति हैं उसकी मौत के बाद घर की रौनक ही चली गई, परिवार बिखर गया क्योंकि सारी संपत्ति का बंटवारा सभी भाइयों ने आपस में कर लिया। तो बड़ी बहुरिया के पति की मृत्यु होने के बाद घर जो है बिखर जाता है, संपत्ति बढ़ जाती है, भाइयों में तकरारें होने लग जाती हैं और गांव छोड़कर सब चले जाते हैं। बड़ी बहुरिया के पास अब मायके जाने के अतिरिक्त और कोई भी चारा नहीं रह गया, ना ही कोई स्थान रह गया। बड़े भैया की मृत्यु के पश्चात घर का जो हाल हुआ वह बहुत ही कष्टदायी था। वह केवल एक बेचारी बनकर अब रह गई। कौन? बड़ी बहुरिया। उसकी भावनाओं की, उसके भावनाओं की अब किसी को कद्र भी नहीं रही, कोई कद्र नहीं करता। तो ये जो पैराग्राफ है इससे ये अर्थ निकलता है। इसमें जो भाषा विशेष है वो इस तरीके से है कि भाषा जो है वो लोक, लोक जीवन से जुड़ी आंचलिक भाषा का प्रयोग किया गया है, यानी जिस जगह से संबंधित ये कथा है वहाँ से जुड़ी हुई ये आंचलिक भाषा का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। शब्द भंडार, आंचलिक शब्दों का प्रयोग किया गया है। लोकोक्ति या मुहावरा, खेल खत्म हो जाना, दावा करना, लीला करना, ये इस पैराग्राफ में जितने मुहावरों का प्रयोग हुआ है इसका यहाँ पे वर्णन हुआ है। शब्द शक्ति, अभिधा शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है। गुण, प्रसाद गुण है। भाषा का प्रवाह क्या है? मन की पीड़ा, यातना का मार्मिक वर्णन करने की भाषा सहायक सिद्ध हुई है। तो इस तरीके से यहाँ पर संवदिया पाठ के जो कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे वह यहाँ पे हमने डिस्कस किए हैं, जो कि आपके एग्जाम पर्पज से काफ़ी यूजफुल रहने वाले हैं। इसी तरीके से चैनल पर आप विजिट करें, प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको इस चैप्टर की line to line explanation, summary, question answer सभी आपको प्रोवाइड किए गए हैं, जो आपके एग्जाम पर्पज से काफ़ी यूजफुल होने वाले हैं। इसी तरीके से अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लग रही है तो जरूर इसे लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना और चैनल को सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपको टाइमली।